बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही प्यारी सी neck design. ये हम lace और गोटा पट्टी से बनाने वाले हैं। तो गाइज़, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिए। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस neck design को बनाने के लिए हम यहाँ पे कॉटन का फैब्रिक यूज़ करेंगे जो मैंने The Design Cart से मंगाया था, और इसी के साथ में हम ये लेसेस भी यूज़ करेंगे। ये बहुत ही प्यारी lace है, आप इसको हर तरह से यूज़ कर सकते हैं और आपको The Design Cart से अलग-अलग तरह के मटेरियल्स मिल सकते हैं, चाहे वो एम्ब्रॉयडरी के हो या चाहे फैब्रिक हो। तो अगर आप भी इस तरह का फैब्रिक ख़रीदना चाहते हैं तो आप मेरा कूपन कोड यूज़ कर सकते हैं HEENA10, तो आपको टोटल परचेज़ पे टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सिक्सटीन इंच लंबाई में फैब्रिक लिया है और चौड़ाई में मैंने यहाँ पे थर्टीन इंच लिया है। इसके बाद में हमें यहाँ पे पेपर पेस्टिंग इसके ऊपर लगानी होगी। तो हम सेम साइज़ का पेपर इस तरह कट करेंगे और स्टिक कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे स्टिक कर दिया है और हाफ इंच एक्स्ट्रा मैंने फैब्रिक यहाँ पे छोड़ दिया है। जब हमारी डिज़ाइन इसके ऊपर बन जाएगी तो हम इसके ऊपर यहाँ साइड में फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो हमने देखिए यहाँ प्रिंट वाला फैब्रिक यूज़ किया है और जो यहाँ पे गैप है यहाँ पे हम गोटा पट्टी लगाएंगे। तो इस तरह का जब डिज़ाइन होता है तो आप कोई भी डिज़ाइन जो है कपड़े पे आराम से बना सकते हैं और बहुत ही प्यारी डिज़ाइन बन के तैयार होती है। तो इस गैप में हमें इस तरह से सारी गोटा पट्टी को लगा देना है। तो यहाँ पे हम एक एक करके लगाते चले जाएंगे। इस तरह से सिंगल सिलाई आपको लगानी है और फिर यहाँ पे हम कट लगा देंगे। तो इसी तरह से आपको सारी गोटा पट्टी को इसमें अटैच करना है। हमने इसके नीचे पेपर पेस्टिंग इसलिए लगाई है ताकि कपड़े में झोल नहीं पड़े और उसकी वजह से ये कपड़ा देखिए थोड़ा सा मोटा भी हो गया है। और जब हम इसके ऊपर lace लगा रहे हैं तो lace बहुत ही अच्छी तरह से लग जाती है और हमें खींचने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो जितना भी इसमें गैप आपको दिखाई दे रहा है सारे गैप में हम इस तरह से गोटा पट्टी बिल्कुल सीधा सीधा करके लगाएंगे। मैंने और भी neck design की वीडियो अपलोड की है अपने चैनल पे, आप ज़रूर देखिएगा। बहुत ही स्टाइलिश और खूबसूरत मैंने neck design बनाया है। आप भी अगर कुछ अलग टाइप का neck design देखना चाहते हैं तो आप प्लीज़ मुझे Instagram पे फॉलो कीजिए और साथ में आप मुझे उसकी पिक्चर भी भेजिए। अगर आप इस तरह से गोटा पट्टी नहीं लगाना चाहते तो आप इसकी जगह पे बारीक पाइपिंग भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो सैटिन रिबन आती है बारीक वाली वो भी आप इसकी जगह पे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जब हम फैब्रिक इस तरह का लेते हैं जिसमें ऑलरेडी बॉक्स वाली डिज़ाइन बनी होती है तो हमें इसके ऊपर डिज़ाइन करने में बहुत मज़ा भी आता है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हमारी जो है neck design भी बनके तैयार होती है। आज की neck design बहुत ही ज़्यादा आसान है, जिसे स्टिचिंग नहीं आती है वो भी बना सकता है, क्योंकि आपको इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है। डिज़ाइन ऑलरेडी बनी हुई है ड्रेस के ऊपर, तो आपको बस जो गैप है उसके अंदर ही गोटा पट्टी को लगाना है। तो देखिए मैंने एक तरफ क्रॉस करके लगा दिया है। अब मैंने दोबारा से टर्न करके बिल्कुल उसके अपोजिट में इस तरह से गोटा पट्टी को लगाया है, जिसकी वजह से वो एक बॉक्स की तरह दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हैं सब लाइनें हमने इसी तरह से देखिए बना के तैयार की हैं और ये माशाल्लाह बहुत खूबसूरत लग रहा है बनने के बाद में। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा हमने छोड़ा था यहाँ पे हम सिलाई लगा देंगे। तो साइड से हम हाफ इंच इस तरह दबाते हुए इसे सिलाई लगा देंगे।
तो यहाँ पे देखिए हमने इसे फोल्ड करके अच्छी तरह से सिलाई लगा दी है। अब हमें जो है इसमें गोटा हमारा अटैच करना है, तो इस गोटा को हम यहाँ पे नीचे की तरफ से दबाते हुए लगाएंगे ताकि हमारे ड्रेस में ये बिल्कुल फिनिशिंग के साथ दिखाई दे। तो यहाँ पे देखिए हमने इसे नीचे रखा है और बिल्कुल किनारे पर से इसे हम यहाँ से अटैच करेंगे। हमने गोटा भी gota patti lace में मैच करके ही लिया है। अगर आप गोल्डन बनाना चाहते हैं तो आप lace भी गोल्डन ही रखिए। और देखिए मैंने यहाँ पे इस lace को इस तरह लगाया है। कॉर्नर आपको बहुत ही सही बनाना है, क्योंकि जब आप कॉर्नर पे पहुँचेंगे तो आपको सुई को अंदर रखते हुए घुमाते हुए आप बिल्कुल इस पर सिलाई लगानी है ताकि हमारा जो ये कॉर्नर है बहुत ही फिनिशिंग के साथ बने। देखिए बिल्कुल इस तरह से आपको घुमाना है और फिर हम बिल्कुल सीधी सिलाई लगा के इसे अटैच करेंगे। जब हम इस तरह का डिज़ाइन बनाते हैं तो हम इसमें पहले नेक की कटिंग नहीं करते हैं, बनाने के बाद में हम नेक की कटिंग करते हैं। तो अब हमें इसके अंदर नेक ड्रॉ करना है, तो उसके लिए पहले हम इस तरह हाफ फोल्ड करेंगे, बिल्कुल बराबर करना है हमें। हाफ करने के बाद में हमें यहाँ पे हमारे नेक की चौड़ाई लेनी है, तो हम यहाँ पे चौड़ाई सवा तीन इंच लेंगे, जो कि तैयार होने के बाद में तीन इंच ही हमें मिलेगा। हम एक्स्ट्रा सिलाई के लिए छोड़ रहे हैं। इसके बाद में हम लंबाई ले लेंगे, तो मैं यहाँ से यहाँ तक सिक्स इंच ले रही हूँ। उसके बाद यहाँ भी हम सवा तीन इंच पे निशान लगा देंगे और एक बॉक्स की तरह यहाँ पे हम बना लेते हैं। तो आप नेक अपने हिसाब से बनाइए जितना भी आपको डीप रखना है। और मैं यहाँ पे राउंड शेप दे रही हूँ, आप चाहें तो इसमें अलग शेप भी बना सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। इसे हम थोड़ा सा डार्क करेंगे, तो मैंने यहाँ पे देखिए राउंड शेप दे दिया है। अब हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसे हम टैप करेंगे ताकि वो चौक का निशान जो है दूसरी तरफ भी आ जाए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका निशान आ चुका है। इसे अब हम यहाँ पे डार्क कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने सिर्फ इसे डार्क कर दिया है, हमने कटिंग नहीं की है। अब हमने यहाँ पे हमारी kurti ली है और हमारी kurti का ये रॉन्ग साइड है, इस पर हम इस पैच को रखेंगे। तो इसे बिल्कुल सीधा इस तरह से रख के हम पिन लगा देंगे। पिन लगाने की वजह से हमारा जो पैच है वो बिल्कुल नहीं हिलेगा। आप चाहें तो डायरेक्ट इसके ऊपर सिलाई लगा सकते हैं या फिर आप सीधी सिलाई लगा सकते हैं जिसे हम बाद में निकाल सकते हैं। कच्ची सिलाई आप लगा दें, उसके बाद में ये पैच जो है वो अटैच हो जाएगा। तो हम यहाँ पे जो हमारा शेप है उसके ऊपर ही सिर्फ सिलाई लगा रहे हैं। नेक को हम घुमाते हुए ही सिलाई लगाएंगे और यहाँ देखिए हमने सिलाई लगा दी है। अब हम नेक की कटिंग कर देंगे, तो उसके लिए हम यहाँ पे एक पैर की सिलाई जितना यहाँ पे जगह छोड़ेंगे, उसके बाद में हम एक्स्ट्रा कपड़ा कट करके निकाल देंगे। इसलिए हमने यहाँ पे चौड़ाई में गले की सवा तीन इंच लिया था। ये एक्स्ट्रा कपड़ा जो है यहाँ से हम कट लगा देंगे और आपको सिलाई के ऊपर बिल्कुल भी कट नहीं लगाना है। उसके बाद में मैंने देखिए गले को पलट दिया है। उसके बाद में बिल्कुल किनारी पर से हम इसमें सिलाई लगा देंगे ताकि हमारा जो ये नेक है बहुत ही फिनिशिंग के साथ बना हुआ दिखाई दे। तो बिल्कुल किनारी पर से आपको सिलाई लगानी है।
तो यहाँ पे नेक पे हमारी देखिए सिलाई हो चुकी है। अब ये lace हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। ये lace मैंने thedesigncart से मंगाया है, बहुत ही खूबसूरत है। इसे आप अलग अलग फ्लावर कट करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप चाहें तो इस तरह का नेक बना के इसके साइड में भी इस तरह से आप घुमाते हुए भी lace को लगा सकते हैं, या फिर आप अगर अलग से फ्लावर लगाना चाहें तो इस तरह भी लगा सकते हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ पे साइड की सिलाई लगा देंगे ताकि जो हमने ये पैच बना के तैयार किया है वो हमारी kurti में अच्छी तरह से अटैच हो जाए। तो बिल्कुल किनारे पर से हम इसमें सिलाई लगाएंगे। ये जो हमने गोटा लगाया है बिल्कुल किनारे पर से देखिए हमने इसमें सिलाई लगा दी। तो अब हमारा जो ये पैच है वो अच्छी तरह से अटैच हो चुका है। अब हम इसके अंदर फ्लावर वाली lace लगा रहे हैं। तो मैं यहाँ सेंटर में बिल्कुल लगा रही हूँ एक लाइन, उसके बाद में इसके साइड में हम लगाएंगे। तो ये डिज़ाइन भी आपके ऊपर है, जैसा आप चाहें इसे डेकोरेट कर सकते हैं, लेकिन फ्लावर वाली lace लगाने से हमारा जो ये neck design है बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे हम बिल्कुल सीधी सिलाई लगा के अटैच कर देंगे। हमारा neck design देखिए बनके बिल्कुल तैयार है और बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो आप भी एक सिंपल kurti को डिज़ाइनर kurti बना सकते हैं। उसके ऊपर इस तरह से अगर आप डिज़ाइन करें तो आपकी kurti भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देगी। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो ज़रा सा भी पसंद आए तो उसे ज़रूर लाइक करें और शेयर करें, और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।